Hello, class 1 children, how are you? I hope you all fine. Today I will teach you chapter 2 uses of computer. Children, ये रिवीजन एक्सरसाइज है। आपको मैंने प्रीवियस वीडियो में कंप्यूटर का यूज़ हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं इसके बारे में मैं बताई थी। आज मैं उसी चैप्टर से रिलेटेड कुछ और पॉइंट आपको बताऊंगी। तो चिल्ड्रन, आपने देखा प्रीवियस वीडियो में कि कहाँ कहाँ हम लोग यूज़ करते हैं कंप्यूटर, वो मैं बताई थी, और कंप्यूटर पे क्या-क्या कर सकते हैं वो मैं आज एक्सप्लेन करूँगी। तो कंप्यूटर पे क्या कर सकते हैं हम लोग, we can draw and colour picture on a computer using the mouse. क्या करेंगे हम लोग, ड्रॉ कर सकते हैं पिक्चर, किसके सहायता से, किसके हेल्प से, माउस के हेल्प से। We can also solve sum using a computer. A computer can solve difficult sums easily in a matter of second. Computer पे हम लोग क्या कर सकते हैं, ईजली, आसानी से कोई भी सम को सॉल्व कर सकते हैं। We can play song and listen to music on a computer with the help of speaker. Speaker के हेल्प से हम लोग कंप्यूटर पे क्या कर सकते हैं, म्यूज़िक भी सुन सकते हैं, सॉन्ग भी सुन सक-, सकते हैं, है ना। ये सब वर्क हम लोग कर सकते हैं। अब आप देख लो, कहीं कहीं कंप्यूटर जो है, railway station, airport, it help, ये क्या करता है वहाँ, it helps in booking air tickets and railway tickets. It gives informations about the arrival and departure timing of train, है ना। इसलिए लोग वहाँ पर कंप्यूटर का यूज़ करते हैं क्योंकि हम लोग आसानी से अराइवल और डिपार्चर का, ट्रेन का टाइमिंग का पता लगा सकते हैं। अब शॉप्स और मार्केट में हम लोग कंप्यूटर क्यों यूज़ करते हैं, it gives information about available items in the shop, it is used for printing bill. अब क्या-क्या शॉप में आइटम है ये क्या करता है, कंप्यूटर इंफॉर्मेशन देता है और बिल जो है तुरंत में, थोड़े ही सेकंड में बिल को बना के रेडी कर देता है, ठीक है, है ना आसान। तो कंप्यूटर पे वर्क करने से क्या होता है, हम हमारा जो है वर्क जो है जल्दी हो जाता है, इसलिए लोग यूज़ करते हैं। अब स्कूल में ही देख लीजिए, स्कूल में क्यों कंप्यूटर यूज़ करते हैं। It is use to prepare the report card and keeps record of students. It is used in the school library. It is used by teacher to explain our lessons in a interesting way. अब बताइए टीचर्स, देखोगे आप लोग कि स्मार्ट क्लास में टीचर जो है उसमें बहुत सारा लेसन्स को, लेसन्स पढ़ाती हैं जो बच्चे को अट्रैक्ट करते हैं, बच्चे पिक्चर्स के साथ देखते हैं और वो अट्रैक्ट होते हैं और बहुत सारे क्वेश्चन अराइज करते हैं और वो जो है लेसन जो है वो चैप्टर है वो बहुत इंटरेस्टिंग बन जाता है, है ना, बन जाता है ना। तो अभी आप लोग स्मार्ट क्लास नहीं देखे हो, पर इन फ्यूचर आप लोग स्मार्ट क्लास भी देखोगे अपने क्लास में, ठीक है। तो ये कंप्यूटर का जो है यूजेस बहुत जगह पे होता है।
जिन जगह के बारे में आपको मैं बताई हूँ, एक्सप्लेन की हूँ, इन सारे पॉइंट्स को आप अपने माइंड में रखना। ये सब जो मैं प्लेस के बारे में बताई हूँ बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है जहाँ कंप्यूटर का यूज़ मोस्टली किया जाता है। ओके, अब बैंक्स में ही देख लीजिए, it helps to withdraw money from ATM. ATM क्या होता है? ऑटोमेटेड टेलर मशीन, ठीक है, जहाँ हम लोग एटीएम डालकर पैसे को निकालते हैं, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे जगह पे हम लोग कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। तो इतनी बातें आप लोग अपने माइंड में सेट करना और इसको, इस चैप्टर को रिकॉल कर कर इस चैप्टर से रिलेटेड वर्कशीट को भी आप लोग खुद से सॉल्व करना। ओके, अब यहाँ देखो, मैं यहाँ पे इस पिक्चर्स में देखो, जिस जिस प्लेस के बारे में मैं आपको बताई हूँ वहाँ कंप्यूटर का यूज़ किस तरह से हो रहा है, कुछ मैं पॉइंट्स भी आपको बताई हूँ, इस पॉइंट्स को भी आप लोग लर्न रखना। ओके चिल्ड्रन, अब देखो इसी चैप्टर से रिलेटेड मैं ट्रू फॉल्स दी हूँ जो आपको खुद से कंप्लीट करनी है। इस, इसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगी, इसको मैं सिर्फ पढ़ के बता देती हूँ। बहुत ही सिंपल सा ये ट्रू फॉल्स है जो आपको खुद से सॉल्व करनी है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, write T for true and F for the false one. A computer can be use to watch movie, true होगा तो ट्रू लिखना है, फॉल्स होगा तो फॉल्स लिखना है। A computer can be use to listen to Hindi songs only, इसमें भी ट्रू फॉल्स लिखना है। Question number three, you can cook food on a computer, यहाँ पे सही होगा तो ट्रू, फॉल्स होगा तो false. A question number D, a computer can be use to send email, true होगा तो टी और फॉल्स होगा तो एफ, फॉल्स में पूरा लिखिएगा। Question number E, a teacher can use computer to prepare result, true होगा तो ट्रू लिखिएगा, फॉल्स होगा तो फॉल्स लिखिएगा। इसको आप अपने वर्कशीट में कंप्लीट करना, अपने नोटबुक में इस क्वेश्चंस को जैसे मैं दी हूँ वैसे ही लिख के रखना और ट्रू फॉल्स बना के आपको रखना है। और इसी चैप्टर से रिलेटेड मैं आपको कुछ प्रोजेक्ट दे रही हूँ जो आपको फिर से प्रैक्टिस करनी है। Collect, collect pictures of places where computer are used and paste them in your notebook. जहाँ जहाँ हम लोग कंप्यूटर यूज़ करते हैं उसका जो पिक्चर्स है आपको अपने नोटबुक में पेस्ट करना है, ड्रॉ नहीं करना, पेस्ट करना है कि जिस जिस प्लेस के बारे में मैं आपको बताई हूँ, मैं देखना चाहती हूँ कि आप लोग को कितना सारा प्लेस आपको लर्न है जो मैंने बताया है, बताई हूँ कि कंप्यूटर का यूज़ हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं। Okay children, that's all for today. I meet you in your next video. Bye bye.